कांग्रस ने रोप लगाया है कि केंद्र की मोधी सरकार ने तीन साल में बाते बड़ी बड़ी की है लेकिन धरातल पे कुछ भी नहीं है इस समय मेरे साथ हैं पूर केंद्रिय मंत्री पहुनकुआर बंसल इनसे जानते हैं कि ये रोप क्यों लगा रहे हैं जी बन समझे हैं लेकिन किसी भी क्षेतर में आप किसी भी एरिया में इक में देख लीजे क्या हुआ है मैं समझता हूँ सरकार की सबसे बड़ी ज्मेदरी बच्चों के लिए सिक्षा की बंती है और ये आपको ताजिव होगा ये जानके कि सिक्षा की क्षेतर में इन्होंने जो टोटल बजटरी एक्सपेंडिचर होता है टोटल बजट का खर्च कितना सरकार का होता है उसका 2013-14 में 4.7 से अब 3.71 परसंट पे आ गया है और ये बहुत बड़ा अंतर है इतना आगे है और जो जीडीपी का होता है जिसको हम हमेशा कहते हैं बढ़ाते रहना चाहिए अब तो मेरा खहल वो शायद स्टेट्स का ज्यादा हो गया हो इनके जग़े वो 0.63 की जग़ा जो 0.63 2013-14 में था कॉंगरिस के लास्ट बजट रहा है जो अमाउंट होता है अबसलूट टर्म्स में क्योंके जीडीपी बहुत बढ़ रही है एक सो साथ एक सो साथ लाक करोड था अब उससे ज्यादा हो गई होगी परसिंटेज की बात करते होते हैं हमेशा जब जीडीपी को देखते हैं उसमें अगर ऐसे क्षेतर में भी सबसे पीछे पड़ रहे हैं आइस्ता इस्ता कम होता जा रहा है अब ये बताएं कहां क्या हुआ है जो ग्रोथ रेट है अपना इंडस्ट्री का वो पहली वार इतना कम हो गया है और जो पैसा बैंक्स से लेते हैं लोग जिनको कहते हैं क्रेडिट आफ टेक क्रेडिट off take पहली वार नेगटिव में चला गया है कि पिछले वर्ष कितना था इस वर्ष कितना है उन नेगटिव में चला गया है उसका मतलब यह है कि प्रोजेक्ट्स पे पैसा नहीं लग रहा निवेश नहीं हो रहे लोगों को डर है कि हम अगर पैसा लगाएंगे हमारा काम नहीं होगा और ये बातें बहुत बड़ी बड़ी दिखा रहे हैं आप इनके प्लैंस की बात कर लीजिया स्वाच भारत लोगों पे टेक्स लगा दिया कहां दखा दीजिये कहां क्या हो पाया है उसके बाद कहां बेहतर किया है बंसल जी भाजपा सरकार दावा कर रही है कि उन्होंने समार्ट सिटी बुलेट ट्रेंज चलाने का जो वाइदा किया है फास्ट ट्रेंज चलाई जा रही है इसके साथ-साथ जी जो आपका लगाया हुआ पोदा था उसके पर एक्ट पास किया है तो आप कह रहे हो कि अभी तक कुछ किया नहीं है आपने जिन चीजों का आपने उधारन दे दिया मैं उन्हीं की बाद करूँगा बुलेट ट्रेंज कहां है और जो बुलेट ट्रेंज पहली तो यह है कि इनका आइडिया नहीं वो पराने देर से है डॉक्टर मनमोहन सिंग जी ने जपान के और फ्रांस के परधान मंत्रियों के साथ इस चीज पे चर्चा की थी उसके बाद इस पे सर्वेज वगरा शुरू हुए थे इस पे वो एक विशलेशन वगरा जो इस चीज का होता है फिर शुरू हुआ था टोटल एनेलिसीज वगरा भी इसका क्या फाइदा होगा और उसके आगे ही पढ़ा है थोड़ा अभी कहीं कुछ नहीं है लेकिन मैं समझता हूँ हमारे लिए उससे ज़्यादा प्रात्मिकता बुलिट ट्रेन की जगा जो हमारे आज के दिन गाड़ियां हैं उनकी जो दुर्दशा है नहीं डाल रहा वो दुर्दशा लंबा समेक से है उनको बहतर करते गाड़ियों को एक हम अपने नए नाम दिखाने के लिए अभी कोई हाई स्पीड ट्रेन नहीं है जो तेजस भी है वो हाई स्पीड ट्रेन नहीं है हाई स्पीड ट्रेन कर धाई सो किलो मिटर से उपर का होता है वो तो उसी में थोड़ी सी बेहतरी है और वो ये काम ये तीन सालों में नहीं हुआ उन पे काम पहले से चल रहा है वो tracks पहले से strengthen हो रही है और एक चीज जो और जो मैं अपनी बात को आगे लेके जाना चाहता हूं बताना चाहता हूं आज जाके कल को शैद कर रहे हैं गोहाटी में उदर सैम में आगे जा रहे हैं वो एक पुल है हिंदुस्तान का सबसे बड़ा पुल 9.15 किलो मीटर का वो पुल है धौला साधिया पुल वो कल को आप सोन ले ना पर्थान मंत्री ये कहेंगे 60 वर्ष में कहीं कुछ नहीं किया वो पुल 2011 में बनना शुरू हुआ था ये शयद उनको याद नहीं रहेगा वो भी उस पुल का उधगाटन करेंगे उधगाटन करना उनका अधिकार है आज के दिन ऐसे ही JNK में जो गाड़ी के लिए गए थे वो श्रीमती इंद्रा गांधी के समय से काम हो रहा था दुनिया का सेकंड हायस पुल वहाँ है उच्छा पुल बना है वहाँ एक नई टेकनोलोजी के साथ वो कोई तीन वर्ष में नहीं हुआ था वो वो सब चीजे पुरानी हैं जनको अपना बता रहे हैं हाँ आज उनका उद्गातन ये कर रहे हैं एक दूरदर्षता के साथ काम करना होता है वो यूपीय ने किया था उनका फॉल इनको जरूर मिल रहा है जी-एस्टी का आपने खिर किया था जी-एस्टी का डटके विरोद चीफ मिनिस्टर मोदी जी ने किया था आज उसको बहुत बड़ी चीज़ बताये जा रहे है और अच्छी है वो कांगरस ने उसका समर्थन किया है उसमें कई बातों पर हम साथ नहीं है कि वो फरक डाला है वो अतना ठीक नहीं बना जितना कांगरस के समय था लेकिन फिर भी कुछ शुरुआत है और वो इन्हों ने ढटके विरोद किया था अगर विरोद ना किया होता वो आठ साल पहले बन गया होता वो कानून वही कानून आठ साल पहले बन गया होता ऐसा किया हुए ने इन चीजों के साथ, मनुरेगा के साथ उसको तो मौनिमेंटल मिस्टेक बोली थी अधार को रोके रखा था अधार पे बहुत रहगी नुक्ता चीनी की थी बहुत आलोचना की थी और ऐसे ऐसे सवाल किये थे उनोंने, मोदी जी ने बोलते हुए परधान मंत्री डॉक्टर मरमौन सिंग जी के खिलाफ कि इसमें लूट हो रही है इसमें इतना पैसा खर्च हो गया बताईए उसका कौन जमेदार है, क्या हुआ कहने को बहुत बड़ी बातें करते हैं ऐसे ही पहले करते थे अब मैं उसमें थोड़ी सी क्योंकि ममूली से समझ है मैं रॉपए की वैल्यू पे यह नहीं मैं कहता कि अब वैल्यू रॉपए की गिर गई है, वो शयाद हमारे एक्सपोर्ट वगरा के लिए ठीक है लेकिन इन्हों ने मोधी जी ने और इनके आज के साथियों ने ये कहा था जब रॉपए उस वकत गिर रहा था कि रॉपए भी गिर रहा है और परधान मंत्री अपनी गरीमा भी खो रहे हैं अब क्या हुआ है अब उसके बाद कहां पहुंच गया और फिर लोगों पे जो टेक्स लगाने का है जब दुनिया में कच्चे तेल का रेट जो 80% हम बाहर से इंपोर्ट करते हैं अपनी देश में उसका 80% जब लेते हैं तो कितना बड़ा महगा पड़ता है उस वकत जब 125 डॉलर प्रती बैरल था बैरल में 160 के लेटर होते हैं तो उस वकत उसकी कीमत 70 रॉपएद पाज यहां एक प्रती लेटर पहुँच गई थी उस वकत यह मांग कर रहे थे परदर्शन कर रहे थे कि इसका आप रेट गिरा दो आप इस पे टेक्स खतम करो लोगों को सस्ता दो अब क्या हुआ उसके बाद 125 से 50 तक आगया इनके समय रेट कम नहीं कि यह बढ़ा दिये उतना ही जतना अंतर था उस पे उतना ही उन्होंने टेक्स लगा दिया अब बढ़के 50 के तक्रीवन हो गया है अब भी बढ़ाय रखा है क्यों नहीं उन लोगों को बेनिफिट दिया क्यों यह ऐसा है कि हवाई जहाज का फ्यूल सस्ता हो पेट्रल से जो आम आदमी बच्चे या क्लास फॉर जा कोई क्लास सी कोई लोग चलाते हैं स्कूटर एक आम आदमी रखता है उनको महगा पढ़ रहा है जेल जाने की सजा और प्रोपर्टी अटेच करने का प्रवाधान किया गया है तो जिससे वेपारी काफी नराज भी है क्या आपने जो जी एस्टी बिल लेकर आए थे जो आपका ड्राफ्ट बनाया था क्या उसमें भी ये था इनमें इनको चाहिए ये था कि जो उसमें पहले लोगों को अच्छी तरह उसे वाकफ करवाते है लंबा समय लगवाते बहुत एक्टस में होता है कि कहीं न कहीं कुछ सजा का होता है लेकिन जिस हिसाब से दो दिन पहले तक तो रेट बताएं है और उस पे एकदम लोगों को जिनको कोई समझ नहीं होगी आप विपार देखिए कहां कहां कितना कहां कहां विपारी बैठे है सबी को जब उसकी पालना करनी होगी उसमें कहीं कमी रह जाए क्या वो दोशी बन जाएंगे क्या उनको सजा दे देनी चाहिए पिनल्टी की प्रावधान है पिनल्टी की प्रावधान रहनी चाहिए थी और यहां तक आप हमारी बात करते हैं अभी कुछ फाइनल नहीं हुआ था उस पे तो डिसकॉशन्स हो रही थी जी एस्टी पे जो इंपावर्ड कमीटी ऑफ चीफ मिनिस्टर्ज है वो उन पे डिसकॉश कर रहे थी उन डिसकॉश के निचोड के बाद वो होना था यह उसी में आगे नहीं बढ़ने देते थे मीटिंग में उस बात में जब उसकी इंपावर्ड मिनिस्टर्ज की कमिटी की मीटिंग होती थी उसी वकत आगे नहीं बढ़ने देते थे बलके यहां तक के वेस्ट बेंगॉल वगरा के तो लोग उस वकत इसका समर्थन कर देते थे उनके चेर्मेन थे उनके फाइनेंस मिनिस्टर यह नहीं करते थे उस वकत बंसल जी आपके पास काफी देर रेल मंतरा ले रहा है तो रेल वे में अभी तक भाजपा सरकार ने क्या सुधार किया है और कितनी नए ट्रेंज लाई है मैं यह मानता हूँ कि इसके बावजूद के रेल मंतरी एक मेहनती इंसान है जी जान से काम करते हैं लेकिन रेल्ट क्यों नहीं लेकिन असलित यह है कि रेल्ट नहीं मिला किसी भी चीज़ में आप बुलिट ट्रेंज की बात उन्हों ने बहुत कर दी अभी कहीं कुछ नहीं है और अभी काफी देर होगा नहीं कॉंग्स ने भी पहले बात की थी कांग्रिस ने एक जो बहुत बड़ा काम शुरू किया था वो था डेडिकेटड फ्रेट कॉरिडर चार रस्तों पे बड़े बड़े इन्होंने चार को बढ़ा के आठ कर दिया लेकिन चार पे काम का भी तक उतने अच्छे धंसे जो उसमें प्रॉग्रेस होनी चाहिए थी वो नहीं हुई जिसके लिए के लिए माल गाड़ियां अलग चलेंगी वो यह लाइने खाली हो जाए डॉक्टर मनमोहन सिंग जी ने फ्रांस के और जपैन के परधान मंत्री से औरों से उस पे बात की थी आगे बढ़ रहा था लेकिन वही सब कुछ नहीं है आज के दन जरूरत है ट्रेन जो बनी हुई है उनकी सफाई कहा नजर आ रही है आपको अनॉंसमेंट्स हो रही है ल बहा जाता है वो वैसे भी दूसरे नंबर से ग्यार में नंबर पे गिर गया ये हालात हो गई है से आप सफाई का अंदाजा लगा सकते हैं जरूरत आज के दिन है कि सही में लोगों को बेनिफिट क्या हुए जगा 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 लोगों से सुनने को ये मिलता है और देखा ह बनसल जी एक भाजपा सरकार ये भी दावा कर ली है कि क्राफशन पे उन्होंने रोक लगाने के लिए काफी काम किया है और कई जगा च्छापे मारी भी की गए आप रोजी अकबारों में पढ़ते हों चापे मारी का काम कोई निया काम नहीं ये सरकार का डिपार्टमेंट का इंकम टेक्स का एडी का एक काम है कि जगा जगा जहां से उनको कोई सूचना मिले वहां ये करते हैं बलके इन से पूछने की तो ये बात है कि जो लोगों के प्रती बारवार कहा गया है विजे मालिया बाहर बैठे है कितना पैसे का कर रखा है उसके प्रती क्या हुआ है आज तक और ललित मोदी बाहर बैठे हैं उन्होंने यहां क्या किया हुआ था क्या उन पे इल्जाम लगे हैं, उनको किनकी सहे पे, किनके वो एक साथ समर्थन, बेशक खुल के समर्थन नहीं होता, लेकिन समर्थन के कई तरीके होते हैं, implicit, explicit, वो किसी साम से, वो लोग बाहर बैठे हैं, उन पे कारवई क्यों होके कुछ नहीं आई, जब वो चीजों पे करेंगे, फिर लोगों को सामने नजर आएगा, कि कहां कितना काम हुआ है, सपश्ट और पे फिर लोगों को पता लगेगा, और अभी तक लोग पाल नहीं बनाया, तीन साल और निकल गए, उसके लिए अभी तक इस बात पे अड़े हुए हैं, कि हमने, जो कॉंगर्स का उस किसी डंकी उसके नियुकती के लिए, यहां हाल पहुँचे हुए हैं, बंसर जी एक भाजपा और बार बार दावा कर रही है कि पूरे देश को कॉंगर्स मुक्त करना है, हम एक चीज उनके प्रती हमेशा कहते हैं, कि यह लोग तंत्रिक जो प्रमपराएं हैं, उनके खिला जिसने हिसाब से है, जैसे आज से बहुत समय पहले था, वैसे नजर आते हैं इनके जो जो चाल होती है, और वो अपना जो यह कहते हैं कि हमने मुक्त करना है, उससे ज़्यादा होता है, इनको गलस फेहमी है, कॉंगर्स के साथ लोग हैं, मुझे ताजब होता है, यह बात जो शिरी अमिस शाह हैं, उनसे पूछा कि आप नौकरियों के लिए कह रहे थे, कि दो करोर नौकरियां एक प्रतिवर्श हम और नई पैदा करेंगे, हुआ क्या है, उसका कहीं कुछ नहीं हुआ, तो जवाब इनका मालूम क्या था, यह कह रहे हैं कि हम 125 करोर लोगों को न नौकरियों थोड़ी दे सकते हैं, रेप्रेजेंट सभी को कहते हैं, जबकि 31 परसंट को करते हैं, नौकरियों जितनी इन्होंने खुद कहा था देनी हैं, वो नहीं दिये, जब यह बातों पर आएगा, क्या लोग नहीं सोचेंगे इन पर, किसी कारण लोग तंतर में ऐसा लोग तंतरिक भावना है, टेमपर, वो लोगों के बीच में है, वो लोग इनको बता देंगे समय पे, तैंक्यू, ये थे मेरे साथ, पूर केंद्रियमंत्री पावनकुमान बंसल, इनका कहना है कि भाजपा जो दावे कर रही है, वो ध्रातल में कही नजर नहीं आता, इसक पर नियुद, चंडिकाओं।